जो बीजेपी के द्वारा जो जिस तरह से लोगों के बीच में वादे किये गएं और वादों के हिसाब से काम ही किया गया डेश में जिस तरह से बेरुजगारी है जिस तरह से आपका महंगाई बर रहा है देश में जिस्ता से असांती फैली हुई है देश में जितने भी विपक्षी दल के नेता है उनको परसान किया जा रहा है और देश के किसान बेहाल है देश के मजदूर बेहाल है तो इसी सब चीज को ले करके बीजेपी की सरकार 2024 में कैसे हटे और जो है हम लोगों का महागट बंधन की सरकार कैसे बने इसी को ले करके यह जो है तेश तारी को बैठक होना है और सभी विपक्षी दल जो है आज के सबय में एकजूट है बैयार के शुरम शंतावन मंतरी सुरेंदर राम है हमारे साथ इस वक चुरेंदर जी तेश तारी को विपक्षी एकता के बैठक होनी है बैठक को लेकर क्या कुछ तयारी है क्या कुछ लिए है देखी बैठक का उदेश यह है कि जो बीजेपी के द्वारा जो जिस तरह से लोगों के बीच में वादे किये गए और वादों के हिसाब से काम नहीं किया गया देश में जिस तरह से बेरुजगारी है देश में जिस तरह से आपका महंगाई बढ रहा है देश में जिस तरह से असांती फैली हुई है देश में जितने भी विपक्षी दल के नेता है उनको परसान किया जा रहा है और देश के किसान बेहाल है देश के मजदूर बेहाल है तो इसी सब चीज को ले करके BJP की सरकार 2024 में कैसे हटे और हम लोगों का महागट बंधन की सरकार कैसे बने इसी को ले करके ये जो है तेशतारी को बैठक होना है और सभी विपक्षी दल जो है आज के सभय में एकजूट है और ये एकजूटता केंद्र की सरकार BJP की न्यू को हिला के रख देगी ने कहा है कि थर्ट फ्रंट करना चुगी है देखिए जब से अमीद साह से मिल करके आये हैं तो उनको हम लोग क्या कहें अमीद साह से जो भी मिला और उनका बात को जो भी सुना उस उनकी पाटी जो है खत्म हो जाते जैसे कि आप लोग देखे होंगे कि राम बिलास पसवान माजी की पाटी को बीजेपी वाला खतम कर दिया बीजेपी एकदम दलित बिरोधी है और दलित का जो भी पाटी है संगठन है वो अपने राजनीत के तहल उसको एकदम से खतम करने के दिशा में वो काम कर रही है पिते दिनों माजी जी का यह भी सुरिंदर जी ब्यान आया है कि तेजश्व यादों को नितिश कुमार धोखा देंगे मुखे मंत्री नहीं बने देखिए आगे ऐसा नहीं है यहां जो है महा गटबंधन में सभी लोग हैं और जो भी आगे जो निर्नय होगा मुख मंत्री अगला दोहजार पचीश के कौन बनेंगे यह महा गटबंधन के बैठक से निर्नय होगा और जो निर्नय होगा वो सब लोगों को मंजूर होगा अगे पार्टी के नेता और विधायक नितिश कुमार को आगे बरहाने की बात कर रहे हैं चौब इसमें कहे रहे हैं कि परदाहान मंत्री के शेहरे कुमिदवार नितिश कुमार देखिए ऐसा नहीं है, हम सब लोग हमारे पाटी के सम्मानिये, हमारे गरीबों के مسीहा, जञजन के निता, नौजवानो के हमदर्ध, बिहार के उपमुक मंतरी सम्मानियी तिजस्वी बावू, और हम सब लोग नितीस बावू, हम सब लोग चाहते हैं कि परदाधान मंतरी आ की निव को उखार करके फेक दिया जाए तो हम लोग जो है जन बिरोधी है दलित बिरोधी है आपका किसान बिरोधी है बीजेपी और हमारे जो है क्या कहा जाए मोदी जी तो जूठे लोग है जूठे की सरकार जो केंदर में चल रही है उसको उखार फेकने की तैयारी है और आगे यह तैय होगा कि हमा उखारने के बाद जो महागट बंधन की अपार जो है बहुमत दोजार चौवीस में मिलेगी उस वक्त तैय हो जाएगा कि इस देश का अगला पी एम परधान मंत्री कौन होगा अंदीम सवाल रहेगा नितीश कुमार तुजश्व्याद दोनों तमिल नाडू आज जा रहे हैं जिसको लेकर बाते सामने निकल करे कहा है यह जा रहा है कि आहम के स्टाइलन को नेउता देने भी जा रहे है देखिए यह तो बात सही है कि इसमें हमारे तिजश्वी बावू और नितीश बावू दोनों विपक्षी एकता को मजबूत करने के लिए और यह पूरे देश का दोरा कर रहे हैं उसी में से यह है कि सभी विपक्षी लोगों को एक सुत्र में बांधा जाए उनको मजबूत किया जाए और जो है जो आसा भी सभी किसान मज़ूर और नौज अच्छा होगा और केंद्र की जो सरकार है मोदी जी की सरकार वो जरूर गिरेगी मोदी जी की सरकार जो है 24 में गिरेगी हमारे साथ बात करने के लिए सुरेंदर राम थे विहाज सरकार में स्रम संसाधन मंत्री है तो वहीं सुरेंदर राम का यह साफ कहना था कि जिस तरीक आपने सुना है और वी तुमाम कवरों के लिए और विसी 24 के साथ बनार है पतना सही होगी अमीद के साथ अभिशेक की रिपोर्ट